जय श्री राम मित्रों। dictation start. इस मामले के संक्षिप्त तथ्य इस प्रकार हैं कि दो फरवरी कॉमा 2005 को काजल कुमार नाम के एक व्यक्ति ने कॉमा जिसकी अब मृत्यु हो चुकी है कॉमा पुलिस थाना इंग्लिश बाजार के प्रभारी के समक्ष इस संबंध में एक लिखित शिकायत दर्ज कराई कि तारीख 19 फरवरी कॉमा 2005 को अपराह्न लगभग चार तीस बजे उसका साला संतोष कुमार भौमिक कोष्टक मृतक कोष्टक अपने कार्यालय कॉमा माँ तारा ट्रांसपोर्ट जो मंगलबाड़ा में स्थित है कॉमा से बिना किसी को बताए बाहर गया, किंतु जब वह अर्धरात्रि तक वापस नहीं आया कॉमा वे उसे ढूँढने लगे किंतु उसका पता नहीं चल सका विराम। उस दिन अर्थात 20 फरवरी कॉमा 2005 को रात्रि लगभग चार बजे उन्हें पुलिस थाना इंग्लिश बाजार से सूचना प्राप्त हुई कि ग्राम गनीपुर में अपीलार्थी दिलीप दास उर्फ रवि दास जो माँ तारा ट्रांसपोर्ट में चालक के रूप में कार्य करता है कॉमा।
के घर में एक शव पड़ा हुआ है विराम। इस सूचना को प्राप्त करने के पश्चात वह अजित घोष कॉमा पार्थ सारथी पॉल और सुशील साहा के साथ वहां गया और वहां पर मृतक संतोष कुमार भौमिक का शव अपीलार्थी के आवासीय मकान के बरामदे में पड़ा हुआ पाया गया, जिससे रक्त बह रहा था विराम। उसे दृढ़ विश्वास था कि अपीलार्थी दिलीप दास और उसकी पत्नी अपीलार्थी नीपा दास ने आपराधिक हेतु के साथ मृतक की हत्या की है विराम। काजल दास की लिखित शिकायत के आधार पर पुलिस थाना इंग्लिश बाजार में अपीलार्थियों के विरुद्ध अबीसा बाईस द्वारा दंड संहिता की धारा तीन सौ दो ओब्लिक चौंतीस के अधीन बीस फरवरी कौमा दो हज़ार पाँच को मामला संख्या अट्ठासी ओब्लिक दो हज़ार पाँच दर्ज कराया गया। इसके पश्चात स्वयं उसने अन्वेषण का कार्यभार संभाला और उसका स्थानांतरण हो जाने के पश्चात उस मामले का अन्वेषण अबीसा इक्कीस द्वारा किया गया और इसके बाद।
अन्वेषण पूरा होने पर दंड संहिता की धारा तीन सौ दो ओब्लिक चौंतीस के अधीन अपीलार्थियों के विरुद्ध आरोप पत्र प्रस्तुत किया गया विराम। बीस फरवरी कॉमा दो हज़ार पाँच को अभिसा बाईस ने काजल कुमार दास कोष्टक वह साक्षी जिसकी अब मृत्यु हो चुकी है कोष्टक कॉमा अजित कुमार घोष कोष्टक अभिसा छः कोष्टक और अभिसा आठ की मौजूदगी में मृतक के शव की मृत्यु समीक्षा की और इस संबंध में रिपोर्ट कोष्टक प्रदर्श सात कोष्टक तैयार की विराम। उसी दिन अभिसा तेरह ने मृतक के शव की शव डैश परीक्षा की और उस परीक्षा के दौरान उन्होंने विभिन्न माप की खरोंचों कॉमा दाईं पार्श्विक कपालास्थि कॉमा नासा डैश अस्थि कॉमा ऊपरी और निचले जबड़ों में अस्थि भंग सहित कई क्षतियां पाईं और यह राय व्यक्त की कि मृत्यु का कारण मृत्यु पूर्व कारित की गई क्षतियां हैं जो किसी कठोर तथा कुंद वस्तु से कारित की गई हैं विराम।
शव परीक्षण के पश्चात कॉमा उन्होंने रिपोर्ट कोष्ठक प्रदर्श तीन कोष्ठक तैयार की विराम। तारीख पाँच जुलाई कॉमा 2006 को दंड संहिता की धारा चौंतीस के साथ पठित धारा 302 के अधीन आरोप विरचित किया गया, जिस पर अपीलार्थियों ने दोषी न होने का अभिवाक किया और इसके परिणामस्वरूप उनका विचारण किया गया। विराम स्टॉप धन्यवाद।
Audio Jungle.